हाई गाईज वेलकम तो जारतन की जली व्लोग आपका मेरे चैनल में स्वागत है आई हूप आप सब अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो आज मैं आपके लिए आज जीवित पुत्री का व्रत है तो हम उसमें आलता वेगेरा लगाते हैं तो मैंने सोचा कि आल न क्झाता कर डिजाइन भी आपक के साथ शेयर कर लूँ तो अभी मैं आलता लेके वेठी हूं यह नेकाल लिए है । इसका बा待ध्य को आल्था कह इन करेंगे और उसके बादब तो सबसे पहले मैं आलता लगा रही हूँ, मेरी बेटी परेशान करती है इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा काम करके अभी करनी हुआ, थोड़ा का में यह आलता का डिजाइन करने जा रही हूँ तो मैंने सुचा कि एक आलता का डिजाइन भी रिकॉर्ड कर लेती हूँ I hope आपको पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब करिएगा चलिए ज्यादा बाते ना करते हैं और स्टार्ट करते हैं पस्टार्ट करते हैं आपने देखा कि मैंने किस तरह आलता लगाया एक पर में मैंने आलता लगा लिया है और यह सीम उसी तरह दूसरे पर में मैं रिपीट कर रही हूँ तो आपको यह डिजाइन परशन दा रहे होंगी यह बिल्कुल कॉमन डिजाइन है मतलब मैं जो सबसी इजी जानती हो वही मैंने आपको इस बार दिखाया है और जो बिल्कुल भी आलता नहीं लगा सकते हैं उ यदि आपको यह डिजाइन पशन दाया है और और डिजाइन देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताईएगा और साथी मेरे चैनल को लाइक सेर और सब्सक्राइब करना नहीं भूद लेगा और सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन ह उसे भी ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक चला जाए थैंक यू आपने बेखा मैंने किस तरह आलता का डिजाइन लगाया है आई होप आपको यह डिजाइन पशंद आया होगा बिलकुली सिंपल डिजाइन है और मेरे पास बहुत सारे डिजाइन भी है जो मैं इस्तेमाल करती हूँ अपने पैरों में जब आलता लगाती हूँ तो अगर आपको यह डिजाइन पसंद आया है और अगर आपको और सारे डिजाइन दिखना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखे बताइएगा तो यह सबसे सिंपल डिजाइन था आई होप आपको पसंद आया होगा तो आज जीवित पुत्री का वरत है इसलिए मैंने अपने पैरों चला जाए तो आज के व्लोग में इतना ही मिलती हूँ मैं आप से एक और ब्रैंड न्यू व्लोग के साथ तर तक के लिए बाबाई सी यू शून थैंक्स पर वाचीग